फ्रेंड्स, आज हम मखाना रोस्ट करने वाले हैं, जिसे आप व्रत में भी खा सकते हैं और वेट लॉस करने में भी, क्योंकि इनमें कम कैलोरी के साथ भरपूर फाइबर और प्रोटीन मिलता है। फाइबर पेट को दिन भर भरा रखता है और प्रोटीन खाने से भूख कंट्रोल होती है। इसे आप किसी भी टाइम खा सकते हैं। जैसे हमारा कुछ खाने का मन करता है, जब हम वेट लॉस करते हैं तो कुछ ना कुछ खाने का मन करता है, तो उस टाइम हम इस स्नैक को खा सकते हैं। इससे हमें ताकत भी मिलेगी और फिर बार-बार कुछ खाने का मन नहीं करेगा और इसमें फाइबर की मात्रा कम होती है, इसलिए ये हमारा मोटापा भी नहीं बढ़ाएगा। इसे खाने से त्वचा, शरीर और दिमाग स्वस्थ रहता है। कहने का अर्थ ये है कि जब हम वेट लॉस करते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि हमारे अंदर अब बिल्कुल भी एनर्जी नहीं बची है, तो इसे हम एनर्जी लेने के लिए खाते हैं। फ्रेंड्स, इसे किसी भी बीमारी में और किसी भी एज का इंसान खा सकता है, क्योंकि इससे हमें बहुत ही ज़्यादा ताकत मिलती है, एनर्जी मिलती है। तो अभी यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई में एक चम्मच घी लिया है, देसी घी। एक मिनट हो चुका है और घी अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम इसमें Makhane डाल रहे हैं। फूल मखाने हमने कढ़ाई में डाल दिए हैं। इसे हम चार से पाँच मिनट तक रोस्ट करने वाले हैं। तो आप इसे चम्मच की हेल्प से चलाते रहें। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाते हैं। फ्रेंड्स, इनके बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे हैं, तो इसे आप ज़रूर से बनाकर देखें। तो देखिए फ्रेंड्स, ये रोस्ट होने के लिए तैयार है। तो हमें कैसे पता चलेगा कि रोस्ट हो चुके हैं? तो हम इसमें से एक मखाना फोड़ के देखेंगे तो ये एकदम आसानी से फूट जाएगा। Makhane अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। तो मैंने यहाँ पर गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है। तो देखिए, मैं एक आपको फोड़ कर दिखा देती हूँ। इनका थोड़ा कलर भी चेंज हो चुका है पहले से। तो चलिए इसे फोड़ कर देख लेते हैं। तो देखिए कितना आसानी से फूट रहा है फ्रेंड्स। जब इसे फूटने लगे तो हमें समझ लेना है कि Makhane अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। तो अभी गैस का फ्लेम तो ऑफ कर ही दिया है। तो इसमें हम कुछ मसाले मिला देते हैं जो बहुत ही ज़्यादा इनका टेस्ट बढ़ा देंगे। तो यहाँ पर मैंने लिया है सेंधा नमक। तो अगर आप व्रत के टाइम नहीं खा रहे हैं तो इसमें काला नमक भी डाल सकते हैं, उससे भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। जैसे ही हम गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे उसी टाइम हमें ये मसाले इसके अंदर डालने हैं, जिससे Makhane के ऊपर ये मसाले आसानी से चिपक जाए। यहाँ पर टू से three tablespoon powder sugar लेना है और यहाँ पर दो टेबल स्पून काली मिर्ची पाउडर लिया है। इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देना है। तो फ्रेंड्स, अभी ये Makhane गर्म थे, इसीलिए ये सारे मसाले इसके ऊपर अच्छे से लग चुके हैं। तो अभी हमें इसे ठंडा होने के बाद में एयर टाइट कंटेनर में डाल देंगे और इसे आप कम से कम दस दिन तक आराम से खा सकते हैं। सुपर टेस्टी Makhane बनकर तैयार हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स, आपको ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। अगर आपने हमारे चैनल Pramugdha vlog को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले, जिससे हमारे लेटेस्ट वीडियोस आपको मिलते रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, take care.